बच्चों, आज की पाठशाला में कक्षा आठवीं विषय हिंदी। हिंदी विषय में बच्चों, हमारा पाठ आठ, पूर्ण विश्राम। इसके लेखक हैं सत्यकाम विद्यालंकार जी। परिचय देखते हैं बच्चों। जन्म 1935 लाहौर, अविभाजित भारत। परिचय, आप सफल संपादक, लेखक और कवि हैं। सरल सुबोध भाषा और रोचक बोधगम्य शैली आपके लेखन की विशेषताएँ हैं। लेखन व्यवहारिक है, आपने व्यक्तित्व और चरित्र निर्माण पर अधिक बल दिया है। प्रमुख कृतियाँ, स्वतंत्रता पूर्व चरित्र निर्माण, मानसिक शक्ति के चमत्कार, सफल जीवन, लेख संग्रह, वीर सावरकर, वीर शिवाजी, सरदार पटेल, महात्मा गांधी जीवन चरित्र आदि। गद्य संबंधी प्रस्तुत हास्य व्यंग्य कहानी के माध्यम से कहानीकार ने यह समझाने का प्रयास किया है कि जीवन की आपाधापी में विश्राम के पल मुश्किल से ही मिलते हैं। जब कभी ऐसे अवसर मिलते भी हैं तो घरेलू उलझनों के कारण हम उन पलों का आनंद नहीं उठा पाते हैं। बच्चों, मेरी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है, जिसकी वजह से मेरा आवाज़ थोड़ा ठीक नहीं आ रहा है। फिर भी मैं कोशिश करूँगी कि मैं ठीक से बोलूं और आपको समझ सके। ठीक है बच्चों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए हम अपना पाठ शुरू करते हैं। डॉक्टर ने बाह पर काला कपड़ा लपेटा और रबड़ की थैली से हवा फूंक कर नाड़ी की गतिविधि देखी, फिर बोला, कुछ सीरियस नहीं है। लेखक जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या करते हैं, लेखक के बाह पर काला कपड़ा लपेटते हैं और जो रबड़ की थैली होती है उसमें हवा फूंक कर नाड़ी को चेक करते हैं और बोलते हैं कुछ सीरियस नहीं है। बच्चों, आप डॉक्टर के पास जाओगे ना तो बीपी चेक करते हैं ना, तो ऐसे काला काला सा कपड़ा लपेटते हैं। फिर एक नली होती है, उसमें देखो गोल गोल लगा रहता है, उसको ऐसे दबाते हैं तो उसमें हवा भरता है। और फिर नाड़ी देखकर डॉक्टर बोलते हैं कुछ सीरियस नहीं है। दफ्तर से छुट्टी लेकर बाहर हो आइए, विश्राम आपको पूर्ण निरोग कर देगा, लेकिन विश्राम भी पूर्ण होना चाहिए। तो पत्नी बड़ी प्रसन्न हुई। डॉक्टर बोलते हैं कि कि कुछ सीरियस तो नहीं है, लेकिन आप अपने दफ्तर से मतलब ऑफिस से छुट्टी लेकर कहीं बाहर घूम कर आइए, और लेकिन आप वहां पर थोड़ा आराम करोगे तो आपको अच्छा लगेगा, लेकिन जो विश्राम है वो पूर्ण होना चाहिए, जो आराम करोगे वो पूरी रूप से आराम करना होना चाहिए। तो पत्नी बड़ी प्रसन्न हुई। लेखक लेखक की जो पत्नी थी वो बड़ी खुश हो गई डॉक्टर की बात सुनकर।
लेडीज़ लोग तो खुश हो जाते हैं, अरे हाँ डॉक्टर साहब ने कहीं बाहर घूमने के लिए कहा है। तो घूमने के नाम पे लेखक की पत्नी बड़ी खुश हो गई। घर जाकर श्रीमती जी से कह दिया, जुहू की तैयारी कर लो, हम दो दिन पूर्ण विश्राम करेंगे। लेखक घर जाते हैं और अपनी श्रीमती, अपनी पत्नी से कहते हैं कि हम लोग जुहू जाएँगे, तुम तैयारी कर लो, हम दो दिन पूर्ण विश्राम करेंगे। लेखक अपनी पत्नी को बताते हैं कि हम जुहू जुहू जाएँगे और दो दिन हम वहाँ पर पूर्ण विश्राम करेंगे। एक दिन बाद पूर्णिमा भी थी, चांदनी रात का मज़ा जुहू पर ही है। लेखक बता रहे हैं कि एक दिन के बाद पूर्णिमा थी और पूर्णिमा में चांदनी रात का मज़ा जुहू पर बहुत ही अधिक होता है। एक दिन पहले आधी रात से ही उन्होंने तैयारी शुरू कर दी। दो बजे का अलार्म बेल लगा दिया। स्वयं वह दो से पहले ही उठ बैठी और कुछ नोट करने लगी। लेखक की पत्नी ने क्या किया? एक दिन पहले ही आधी रात से तैयारियाँ शुरू कर दी। दो बजे का अलार्म भी लगा दिया और स्वयं वह दो से पहले ही उठ बैठी। दो बजा नहीं, उसके पहले उठ गई और कुछ नोट करने लगी, कुछ लिखने लगी। श्रीमती जी इन सब कामों की सूची बनाकर मेरे हाथ में दी। लेखक कहते हैं कि मेरी श्रीमती, मेरी पत्नी ने इन सब कामों की सूची बनाकर मेरे हाथ में दे दी। गैरेज में पहुंचकर श्रीमती जी ने मोटर में हवा भरने की पिचकारी, ट्यूब वाला रबड़ सोल्यूशन, एक गैलन इंजन ऑयल आदि आदि चीज़ें और भी लिखी थी। दिन भर दौड़ धूप करके पाए धुनी से मिस्त्री लाया। सुबह से शाम हो गई, मगर शाम तक चार में चार में से दो खिड़कियों की चटखनियाँ भी नहीं कसी गई। मोटर के लिए ज़रूरी सामान लाते लाते रात तक दिल की धड़कन दोगुनी हो गई। आगे देखो और क्या होता है। रात को सोने लगे तो श्रीमती जी ने आश्वासन देते हुए कहा, कल जुहू पर दिन भर विश्राम लेंगे तो थकावट दूर हो जाएगी। दिन भर सारा ये सामान इकट्ठा करते हुए लेखक थक जाते हैं। जब रात को वो लेटने लगते हैं, सोने लगते हैं तो श्रीमती लेखक की पत्नी कहती है कि चिंता मत करो, कल हम जुहू पर दिन भर आराम करेंगे तो जितनी भी थकावट है सब दूर हो जाएगी। आगे देखो। श्रीमती जी ने अपने कर कमलों से घड़ी की घुंडी घुमाकर अलार्म लगा दिया और खुद बाहर जाकर मोटर का पूरा मुआयना करके यह तसल्ली कर ली कि सूची में लिखा सब सामान आ गया या नहीं। सुबह पाँच बजते ही अलार्म में शोर मचाया।
आगे देखो। रोशनी होते ना होते जुहू की तैयारी चरम सीमा पर पहुँच गई। स्टोव को भी आज ही धोखा देना था। वह हर मिनट बुझने लगा। आधा घंटा उसमें तेल भरने, धोकनी करने में चला गया। बच्चों, ये धोकनी करना, इसका अर्थ है हवा भरना। स्टोव में ना ऐसे गोल गोल रहता है, उसको ऊपर आगे अंदर बाहर करते हैं ना तो उससे हवा भरा जाता है, उसको धोकनी कहते हैं। तो लेखक क्या कह रहे हैं कि आधा घंटा उसमें तेल भरने और धोकनी करने, हवा भरने में चला गया। आखिर में लेखक थक जाते हैं और चाय का प्रोग्राम टाल देते हैं। स्थगित करना मतलब टाल देना। तो बोलते हैं, नहीं, अब जाने दो, अब चाय नहीं पियेंगे, चाय के प्रोग्राम को टाल देते हैं। और हम दत्त चित्त हो तैयारी में जुट गए। और लेखक क्या कहते हैं, और फिर हम लोग चाय का प्रोग्राम टाल कर बहुत ध्यान, दत्त चित्त मतलब ध्यानपूर्वक ध्यानपूर्वक अपनी तैयारी में जुट गए। वाटरलू जाने से पहले नेपोलियन ने भी ऐसी तैयारी ना की होगी। आगे देखो। ऐसी महत्व योजनाओं के संपन्न करने में हम पति पत्नी परस्पर सहयोग भावना से काम करने पर विश्वास रखते हैं। सहयोग भावना <coughs> सॉरी बेटा, हमारे जीवन का मूल मंत्र है। सहयोग मन, वचन, कर्म इन तीनों से होता है। लेखक कहते हैं कि सहयोग ये मन, वचन, कर्म इन तीनों से होता है। जीवन का यह मूल मंत्र मुझे भूला न था। श्रीमती जी मेरे कामों की याद दिलाने लगी और मैं उनके उपकार के बदले उनकी चिंताओं में हाथ बटाने लगा। मैंने याद दिलाया, पूड़ियों के साथ मिर्ची का अचार ज़रूर रख लेना। लेखक कहते हैं कि मैंने अपनी पत्नी को याद दिलाया कि पूड़ियाँ रख रही हो ना तो पूड़ियों के साथ मिर्ची का अचार रख लेना। बच्चों, पूड़ी के साथ मिर्ची का अचार ना बहुत टेस्टी लगता है। इसलिए लेखक अपनी पत्नी को याद दिला रहे हैं कि जो पूड़ियाँ रखा है, पूड़ियों के साथ मिर्ची का अचार ज़रूर रखना, याद से कहीं भूल ना जाना। आगे देखो, श्रीमती जी बोली, अब लेख, जो लेखक है उनकी पत्नी, उनकी श्रीमती बोलती है, अचार तो रख लूँगी, पर तुम भी समाचार पत्र रखना ना भूलना। मैंने अभी पढ़ा नहीं है। मैं बोला, वह तो मैं रख लूँगा ही, लेकिन तुम वह गुलबंद ना भूल जाना जो हमने पिछले साल कश्मीर से लाए थे। जुहू पर बड़ी सर्द हवा चलती है। लेखक की पत्नी बोलती है, कि अचार तो मैं रख लूँगी, लेकिन तुम समाचार पत्र रखना भूलना मत, क्योंकि मैंने अभी तक उसको पढ़ा नहीं है। फिर लेखक बोलता है, ठीक है, वो तो मैं रख लूँगा, लेकिन तुम गुलबंद रखना मत भूलना। बच्चों, गुलबंद सर्दी में, सर्दी से बचने के लिए, गले में लपेटने के लिए एक ऊनी होता है, एक गले में लपेटते हैं, वो ऊन का बना होता है। बहुत लोग उसको मफरल भी बोलते हैं। अब हर भाषा में क्या बोलते हैं बच्चों, वो तो मुझे नहीं पता है, लेकिन उसको गले में लपेटते हैं ताकि सर्दी ना हो, वो ऊन का बना होता है। तो लेखक वही याद दिलाता है कि तुम गुलबंद रखना मत भूलना, जो हम पिछले साल कश्मीर से लाए थे। क्यों? क्योंकि जुहू पर बहुत सर्द हवा चलती है, वहाँ पर ठंडी लगती है। गुलबंद तो रख लूँगी, लेकिन तुम कहीं बेदिंग सूट रखना ना भूल जाना, नहीं तो नहाना धरा रह जाएगा। बेदिंग सूट बेदिंग सूट होता है बच्चों, पानी में जब हम जाते हैं ना तो नहाने के लिए जब पानी में जाते हैं तो जो कपड़े पहनते हैं ना, उसे कहा जाता है। ठीक है? नदी में या तालाब में जाते नहाते समय हम जो पहन, कपड़े पहनते हैं, उसे कहते हैं। तो लेखिका की पत, लेखक की पत्नी उन्हें याद दिला रही है कि तुम बेदिंग सूट मत भूल जाना, नहीं तो हम नहाएँगे कैसे, वो वैसे के वैसे ही रह जाएगा। और तुम कहीं रबर कैंप भूल गई तो गजब हो जाएगा। वह तो रख लूँगी, लेकिन कुछ नोट पेपर लिफाफे भी रख लेना, और देखो राइटिंग पैड भी ना भूल जाना। लेखक की जो पत्नी है वो बोलती है कि वो तो मैं रख लूँगी, रबर कैंप तो मैं रख लूँगी, लेकिन तुम कुछ पेपर कुछ पेपर और लिफाफे भी रख लेना, और जो राइटिंग पैड है वो भी रख लेना। राइटिंग पैड का क्या करोगी? अब लेखक पूछते हैं अपनी पत्नी से कि राइटिंग पैड का क्या करोगी? कई दिन कई दिन से माँ की चिट्ठी आई पड़ी है, जुहू पर खाली बैठे जवाब भी दे दूँगी, यो तो वक्त भी नहीं मिलता। लेखक पूछते हैं कि राइटिंग पैड क्या करोगी? तो लेखक की पत्नी बोलती है कि कई दिन से, कई दिनों से माँ की चिट्ठी आई है, जुहू पर जब हम खाली बैठे रहेंगे तो मैं माँ को चिट्ठी का जवाब दे दूँगी। वैसे तो वक्त नहीं मिलता है और वहाँ पे मुझे वक्त मिलेगा तो माँ की चिट्ठी का जवाब मैं दे दूँगी। और जरा वे चिट्ठियाँ भी रख लेना जिनके जवाब देने हैं, चिट्ठियाँ ही रह गई तो जवाब किसके देंगे? लेखक की पत्नी कहती है कि चिट्ठियाँ भी रख लेना, अगर चिट्ठियाँ नहीं रखोगे तो जवाब किसका दूँगी मैं, इसके लिए तुम चिट्ठियाँ भी रख देना। और सुनो, बिजली के बिल और बीमा के नोटिस आ पड़े हैं, उनका भी भुगतान करना है, उन्हें भी डाल लेना।
लेखक की पत्नी बोलती है कि तुम बिजली के बिल और बीमा का नोटिस आ गए हैं, उनका भुगतान करना है, उनका बिल भरना है, तो उन्हें भी डाल लेना। उस दिन तुम धूप का चश्मा भूल गए तो सर का दर्द चढ़ गया, इसलिए कहती हूँ छतरी भी रख लेना। लेखक की पत्नी क्या बोल रही है कि धूप का चश्मा भूल गए तो सर का दर्द चल बढ़ जाएगा, सर में दर्द होने लगेगा, इसलिए छतरी भी रख लेना। अच्छा बाबा रख लूँगा, और देखा धूप से बचने की क्रीम भी रख लेना, शाम तक छाले ना पड़ जाए, वहाँ बहुत करारी धूप पड़ती है। लेखक की पत्नी बोल रही है कि धूप के चश्मा भी रखना और क्रीम भी रख लेना, अगर क्रीम नहीं रखोगे तो शाम तक कहीं हमें छाले ना पड़ जाए, क्योंकि वहां पर धूप बहुत तेज होती है। श्रीमती जी कहती तो कहती तो जा रही थी कि रख लूंगी रख लूंगी, लेकिन ढूंढ रही थी नेल कटर, कैंची, ब्रश और सब तो मिल गया था, लेकिन नेल कटर नहीं मिल रहा था, इसलिए बहुत घबराई हुई थी। मैंने कहा जाने दो नेल कटर, बाकी सब चीजें तो रख लो। इधर मैं अपने लिए नया अखबार और कुछ ऐसी किताबें थैले में भर रहा था जो बहुत दिनों से समालोचना के लिए आई थी और सोचता था कि फुर्सत से समालोचना कर दूंगा। आखिर तीन किताबें थैले में झोंक ली। कई दिनों से कविता करने की भी धुन सवार हुई थी। उनकी कई कतरनें इधर उधर बिखरी पड़ी थी, उन्हें भी जमा किया। सोचा काव्य प्रेरणा के लिए जुहू से अच्छी जगह और कौन सी मिलेगी। आखिर कई अटैची, कई थैले, कई झोले भरकर हम जुहू पहुंचे। लेखक कहता है कि आखिर में हम लोग बहुत कई सारी अटैची, थैले, सब झोले भरकर हम जुहू पहुंच गए। पांच सात मिनट तो हम स्वप्न लोक में विचरते रहे। हम समुद्र में नहाने को चल पड़े। समुद्र तट पर लोग भी नहा रहे थे। एक ऊंची लहर ने आकर हम दोनों को ढक लिया। लहर की उस थपेड़े से ना जाने श्रीमती जी के मस्तिष्क में क्या नई स्फूर्ति आ गई कि उन्होंने मुझसे पूछा, तुम्हें याद है बरामदे की खिड़की को तुमने अंदर से बंद कर दिया था या नहीं? लेखक कहते हैं कि जब हम समुद्र में नहाने को चले तब समुद्र तट पर बहुत लोग नहा रहे थे। एक ऊँची लहर आती है और हम दोनों को ढक देती है। लहर की उस थपेड़े में ना जाने हमें मेरी लेखिका, मेरी मिसेस को, मेरी वाइफ के मस्तिष्क में से क्या स्फूर्ति आ गई। लेखक कहते हैं, जैसे ही समुद्र की एक ऊँची लहर ने हम लोगों को ढका, अचानक मेरी श्रीमती के मस्तिष्क में एक नई स्फूर्ति सी आ गई और उन्होंने मुझसे पूछा, तुम्हें याद है बरामदे की खिड़की को तुमने अंदर से बंद किया था या नहीं? लेखक बता रहे हैं, जैसे ही समुद्र की लहरें ने हम दोनों को ढका, अचानक मेरी श्रीमती को कुछ याद आया और उन्होंने मुझसे पूछा कि बरामदे की खिड़की को क्या तुमने अंदर से बंद किया था या नहीं? मैं कह उठा, मुझे तो कुछ याद नहीं पड़ता। लेखक कहते हैं, फिर मैंने कहा कि मुझे तो कुछ याद नहीं है। अगर वह बंद नहीं हुई और खुली ही रह गई तो क्या होगा? उसकी पत्नी बोल, लेखक की पत्नी बोलती है, अगर वह बंद नहीं हुई और खुली ही रह गई तो क्या होगा? कहते कहते श्रीमती जी के चेहरे का रंग पीला पड़ गया। लेखक कह रहे हैं, अगर वो बंद नहीं हुई तो क्या होगा? और ये कहते कहते श्रीमती जी के चेहरे का रंग पीला पड़ जाता है। लेखक ये सब बता रहे हैं। आगे देखो। मैंने कहा, चलो छोड़ो, अब इन चिंताओं को जो होना होगा हो जाएगा। मेरी बात से तो उनकी आँखों में आंसुओं का समुद्र ही बह, बह पड़ा। उनके कांपते ओठों पर यही शब्द थे, अब क्या होगा? लेखक ने कहा कि चलो छोड़ो, जाने दो, चिंता करने से क्या होगा, जो होगा वो देखा जाएगा। लेखक की ये बात सुनकर लेखक की जो पत्नी थी, उनके आँखों में बहुत सारा पानी आ गया, उनके आँखों में आँसू आ गया और उनके आँखों से आँसू बह गए और उनके होठ कांपते हुए शब्द से कहे, अब क्या होगा? और अगर खिड़कियाँ खुली रह गई होगी तो घर का क्या होगा? यह सोच उनकी आधीरता और भी ज़्यादा होती जा रही थी। जिस धड़कन का इलाज करने को जुहू पर आया था, वह दस गुना बढ़ गई थी। मैंने तेज़ी से मोटर चलाई, मोटर का ये इंजन धक धक कर रहा था, लेकिन मेरा दिल उससे भी ज़्यादा तेज रफ्तार से धड़क रहा था। जिस रफ्तार से हम गए थे, दूनी रफ्तार से वापस आए। अंदर आकर देखा कि खिड़की की चटकनी बस दूर लगी थी, सब ठीक ठाक था, मैंने ही वह लगाई थी, लेकिन लगाकर यह भूल गया कि लगाई या नहीं। और इसका नतीजा यह हुआ कि पहले तो मेरे ही दिल की धड़कन बढ़ी थी, अब श्रीमती जी के दिल की धड़कन भी बढ़ गई। मुझे याद आ रहे थे पूर्ण विश्राम और पूर्ण निरोग, साथ ही यह विश्वास भी पक्का हो गया कि जिस शब्द के साथ पूर्ण लग जाता है वह पूर्ण भयावह हो जाता है। और अगर खिड़कियाँ खुली रह गई तो घर का क्या होगा?
बोलती हैं, अगर खिड़की खुली रह गई तो घर का क्या होगा? यह सोच उनकी अधीरता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। लेखक बता रहे हैं, जिस धड़कन का इलाज करने वो जुहू पर आए थे, वो दस गुना बढ़ गई थी। लेखक ने जो अपनी मोटर कार निकाली और मोटर का इंजन धक धक कर रहा था, लेकिन जो लेखक का दिल था वो कई गुना ज़्यादा धक तेज़ी से धड़क रहा था। जिस रफ्तार से लेखक आए थे उसकी दुगनी रफ्तार से वो वापस घर पे चले गए। और जब वो जाकर देखते हैं तो खिड़की की जो चटकनी है वो लगी हुई थी। सब ठीक था। लेखक ने ही लगाया था, लेकिन लेखक भूल गए थे कि उन्होंने लगाया है कि नहीं। तो उसका नतीजा ये हुआ, पहले तो दिल की धड़कन बढ़ी थी, अब श्रीमती जी की धड़कन भी बढ़ गई। मुझे याद आ रहे थे, लेखक को याद आ रहा था कि पूर्ण विश्राम और पूर्ण निरोग, साथ ही यह विश्वास भी पक्का हो गया कि जिस शब्द के साथ पूर्ण लग जाता है वह पूर्ण भयावह हो जाता है। तो बच्चों, यहाँ पर हमारी पाठशाला समाप्त होती है। बच्चों, इस पाठ से के द्वारा लेखक हमें क्या समझाना चाह रहे हैं, क्या सीख दे रहे हैं? इस पाठ के द्वारा लेखक हमें सीख दे रहे हैं, हमें बता रहे हैं कि जो महानगर की ज़िंदगी है ये बहुत भाग दौड़ की ज़िंदगी है। यहाँ पर विश्राम बहुत मुश्किल से मिलता है। अगर मिल भी गया तो हम उसका सही अर्थों में फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं। जैसे लेखक है, लेखक को डॉक्टर साहब ने बोला विश्राम करो, तो वो विश्राम करने के लिए जाते हैं, लेकिन अपने घरेलू समस्या के कारण वो विश्राम नहीं कर पाते हैं और उन्हें तुरंत वापस आना पड़ता है। ठीक है बच्चों, चलो अब हम स्वाध्याय करते हैं। शब्द वाटिका, धौकनी करना, हवा भरना, झल्लाना, बहुत बिगड़ जाना, झुझलाना। मुहावरे, आँखों से ओझल होना, गायब हो जाना, हाथ बटाना, सहायता करना, चेहरे का रंग पीला पड़ना, घबरा जाना, धुन सवार होना, लगन होना। आगे देखते हैं। सूचना के अनुसार कृतियाँ करो, संजाल पूर्ण करो। गैरेज की सूची में लिखी हुई चीजें, तो कौन कौन सी लिखी हुई चीजें हैं? मोटर में हवा भरने की पिचकारी, दूसरा एक गैलन इंजन ऑयल, तीसरा रबड़ सॉल्यूशन, चौथा ट्यूब वॉल। ये चारों चीज ठीक है? गैरेज की सूची में लिखी हुई चीज़ें, ये चार चीज़ है। मोटर में हवा भरने की पिचकारी, एक gallon engine oil, rubber solution, tube valve. दूसरा, प्रवाह तालिका पूर्ण करो। जुहू जाते वक्त साथ में ली गई वस्तुएँ। जब लेखक जुहू जाते हैं तो कौन कौन सी वस्तुएँ लेके जाते हैं? पहला था छतरी। छतरी लेकर गए थे ना। फिर क्या लेके गए थे? राइटिंग पैड। राइटिंग पैड। फिर क्या लेके गए थे? रबर कैप। रबर कैप। और फिर बिजली का बिल। बिजली का बिल। है ना, ये चार चीज़ लेके गए थे। आगे देखो, अगला प्रश्न क्या है? तीसरा, लिखो पर्यायवाची शब्द। यहाँ पर हमें पर्यायवाची शब्द लिखना है। ऐनक ऐनक का पर्यायवाची शब्द है चश्मा। चश्मा क्या है? चश्मा। और है उपनेत्र। उपनेत्र। रात रात का पर्यायवाची रजनी। ठीक है? अखबार अखबार का पर्यायवाची समाचार। समाचार समाचार पत्र। घर घर का पर्यायवाची मकान। बच्चों, रात का और भी पर्यायवाची है, निशा भी आ सकता है, तो आप यहाँ पे निशा भी लिख सकते हो। समाचार पत्र के अलावा दैनिक, मकान का पर्यायवाची निवास, सदन, बहुत सारे हैं, वो आप लिख सकते हो। ठीक है? भाषा बिंदु, निम्नलिखित समुच्चारित भिन्नार्थक हिंदी शब्दों के अर्थ लिखो तथा उन शब्दों का अलग अलग पूर्ण वाक पूर्ण वाक्य में प्रयोग करो। हार, वार, हल, सीना, ज्वार, सुमन। तो चलो इसका उत्तर मैं आपको दिखाती हूँ। हार, हार का माला वाक्य, भगवान को फूलों का हार पहनाओ। दूसरा पराजय, हार का पराजय वाक्य, युद्ध में मिली हार के कारण राणा प्रताप को जंगलों में भटकना पड़ा। वार, वार का दिन वाक्य, कल कौन सा वार है? आक्रमण वाक्य, लकड़हारे ने पेड़ पर कुल्हाड़ी से वार किया।
हल हल का समाधान वाक्य। पल्लव के प्रश्न पत्र में गणित के सभी सवालों का हल सही था। दूसरा, भूमि जोतने का साधन। हल मतलब भूमि जोतने का साधन भी होता है वाक्य। किसान दिन निकलते ही हल लेकर अपने खेतों में चला जाता है। सिलाई काम, सीना, सीना का सिलाई काम। वाक्य, मधु को कपड़े सीना बहुत अच्छा लगता है। छाती, सीना का अर्थ छाती भी है। वाक्य, वीर हमीद ने शत्रु के सीने पर बंदूक तान दी। ज्वार, पहला, एक अनाज। वाक्य, ज्वार में लोह तत्व काफी मात्रा में पाया जाता है। ज्वार, समुद्र के जल का उभार, दूसरा अर्थ ये भी है। वाक्य, ज्वार के पानी के साथ बहुत सी मछलियां किनारे पर आ जाती है। सुमन, सुमन का अर्थ फूल भी होता है बच्चों। वाक्य, बाग में सुंदर सुमन देखकर मन प्रसन्न हो गया। सुमन का एक दूसरा अर्थ है अच्छा मन। वाक्य, सुमन के साथ काम करोगे तो परिणाम अच्छा ही होगा। ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। कोई साप्ताहिक पत्रिका अनियमित रूप से प्राप्त होने के विरोध में शिकायत करते हुए संपादक को निम्न प्रारूप में पत्र लिखो। उत्तर, सबसे पहले बच्चों हम लिखेंगे दिनांक दस ग्यारह दो हजार उन्नीस। सेवा में संपादक महोदय, किशोर पत्रिका, दादर, मुंबई चार शून्य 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 दो आठ, महाराष्ट्र। विषय, साप्ताहिक पत्रिका अनियमित रूप से प्राप्त होने के विरोध में शिकायत पत्र। मान्यवर, आपके यहाँ से प्रकाशित किशोर साप्ताहिक पत्रिका का मैं नियमित पाठक हूँ। मैं इसका वार्षिक सदस्य हूँ। मेरा सदस्यता क्रमांक 124 है। श्रीमान जी, पिछले काफ़ी समय से हमारी प्रिय पत्रिका हमें विलंब से मिल रही है। इस पत्रिका में हम बच्चों की जान बसती है। हम सभी मित्र बड़ी बेसब्री से किशोर की प्रतीक्षा करते रहते हैं। मेरा आपसे अनुरोध है कि संबंधित विभाग को निर्देश दे कि भविष्य में हमारी पत्रिका हमें समय पर भिजवाने का प्रबंध करे।
भवदीय उदय कांबले, लोनावाला, महाराष्ट्र। नीचे आप ईमेल एड्रेस भी दे सकते हो। नीचे हम अपना पता लिखेंगे। ठीक है बच्चों, मैंने समझा। हमने इस पाठ से क्या समझा है वो हमें यहाँ पर लिखना है। हमें सैर पर जाने से पहले आवश्यक चीजों की सूची बनानी चाहिए और पूर्ण व्यवस्था के साथ सैर पर जाना चाहिए। स्वयं अध्ययन प्राचीन काल से आज तक प्रचलित संदेश वहन के साधनों की सचित्र सूची तैयार करो। तो बच्चों गूगल पे जाइए, सर्च करिए और सूची तैयार करिए। ठीक है, तो बच्चों हमारा आज की पाठशाला यही समाप्त होती है। अगर आपको मेरी पाठशाला पसंद है तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए।